हाई एवरिवन वेलकम बैक तो मैं यूटूब चैनल कुपविद नीरम आज की जो हमारी रेस्पी है वो एक स्नेक्स रेस्पी है और यह रेस्पी इस पेसली बच्चों के लिए है क्योंकि कभी-कभी हमारे बच्ची जित करते हैं कि उन्हें कुछ डिफ्रेंट चाहिए खान बनाने के लिए हम यहाँ पर लेंगे एक कप के करीब पास्ता यह आप देख सकते हैं इस सिर्फ का पास्ता में लेना है हमें कडाई में पानी एट करेंगे आप कोई भी परतान ले सकते हैं कडाई की जगे जो भी आपके पास एबलेबिल हो क्योंकि हमें सिर्फ पास्ता को को बॉयल करना है और पानी में हम बॉयल आने देंगे अच्छे से आप देख सकते हैं पानी में अच्छे से बॉयल आ चुका है अब हम इसमें अपना पास्ता एड़ कर देंगे और इसको थोड़ा सा अब हम इस्टर करेंगे पास्ता को हमें 100% कुक नहीं करना है हमें इसे स्र करते जाएंगे तो आप देख सकते हैं पास्ता हमारा जो है वह अच्छे से पग गया है तो इसको आप हम निकाल लेते हैं तो यहां पर मैंने इस टेनर में पास्ता को निकाल लिया है अब इसके उपर ठंडा पानी एड़ करेंगे फ्रिज का जिसकी जो पास्ता आप आसमें चिपकेगा नहीं अब एक पास्ता को मैं आपको कट करके भी दिखाती हो अगर यह दो पार्ट में डिवाइट हो रहा है त और इसको मैं एक प्लेट में रख देती हूं ताकि उसका पानिया सारा ड्राइंग हो जाए और यहां पर मैंने लिए चार स्टिक्स एक स्टिक लेंगे हम और यह जो पास्ता है उसको हम एक-एक करके इस स्टिक्स में डालते जाएंगे बहुती यूनिक स्नैक्स है यह बच तो यहां पर मैंने एक इस्टिक में पास्ता को एड़ कर दिया है इस तरीके से में जो है सारी जो इस्टिक है सब में ऐसे ही डालते जाना है पास्ता को किमलेए तो हमारी चार लोजन कौने है वो रैडी है अब हम इक प्रेट लेंगे और इसके ऊपर एक हम बटर पिपर रखेंगे और यह जो पास्ता है हमारा इसको इस स्टिक को यहां पर मैंने लियाए पिज़़ सॉस और एक ब्रस की हेल्फ से हम इसके उपर ये पिज़ा सॉस को एपलाई करेंगे अगर आपके पास ब्रस नहीं है तो आप स्पून से भी इसको लगा सकते हैं और इसे हमें दोनों साइड से पिज़ा सॉस को लगा देना है इसी तरह से हम अपनी जो दूसी स्टिक है उस पे भी लगा देंगे पिज़ा सॉस को दोनों साइड से हम इसको लगा देना है काफी टेस्टी लगता है ये जो स्नेक्स है तो यहां पर मैंने तीन स्टिक को रेडी कर लिया है क्योंकि इस प्लेट में तीन स्टिक आ सकती है और हम लेंगे एक बॉल में मुजरेला चीज और ये जो चीज है हम इसकी उपर अपलाई करेंगे कि ये कि जुफो को हुमेंबेड करके लेना है दो सारी स्चिक्स के ओपर है यह醒ों अपनी चीज है इसको डाल देंगे आप को भी चीज डाल सकते हैं जो भी आपके पास हो I आपके इसके उपर क्यूब चीफ भी डाल सकते हैं और आप इस पर टमाटरेट डालेंगे जो जो टॉपिंग्स आपको पसंद है वो सारी टॉपिंग्स इस पर डाल सकते हैं हम इस पर डालेंगे स्वीट कॉर्ण देखने में काफ़ी कलरफुल लग रहा है यह जो हमारा स्नेक्स है और नेक्स अब हम इस पर शिम्ला मेश की टॉपिंच डालेंगे अगर आपको मेरी रेस्पी पसंद आते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा और वीडियो अगर आपको मेरा पसंद आया तो लाइक जरूर कीजेगा तो हमारे तीनों स्ट्रिक्स जो है वो रैडी हो गई है कि देख सकते हैं कितनी बड़ी आ लगरे है ना ओओ आम उस पर और यह घैनू डालेंगे थोड़ा सा और इक कडाई लेंगे हम इसको मैंने पहले ही प्रीहिट होने रख दिया था दस मिट पहले और जो प्लेट है हमारी इसको रख दिंगे इसकी उपर इसको हम सिर्फ दस मिट के लिए पकाएंगे ज्यादा नहीं दस मिट बाद आप देख सकते हैं इसका कलर एक्टम चेंज हो प्लेटिंग कर लेते हैं अपने स्नैक्स की अगर आप इसको माइक्रोविम में रख रहे हैं तो सिर्फ इसको पांच मिट के लिए रखेगा तो तीनों हमने स्टिक रख ली है और हमारे स्नेक्स रेडी हो चुका है खाने के लिए आप देख सकते हैं बहुती यमी बहुती कलरफुल बना है यह जो स्नेक्स है हमारा अब इस नेक्स को जरूर ट्राइ कीजिएगा और अपने बच्चें को जरूर खलाएगा उनको बहुत ज्यादा पसंद आएगा यह एक दम डिफ्रेंड यूनिक रेस्पी है यह चलिए फिर मिलती हूं अपने नेक्स वीडियो में एक नई रेस्पी के साथ तब तक के लिए बगई बगई